कुरेशी साथ, पार्त साथ की साथ कुछ कह रहे हैं, जी. जनरेल कुरेशी, I have listened to you since 2000. मुझे याद है कारगिल के युद्दक लडाई के समय, आपने ये कहा, आप खुद, I am accusing you, कि ये हमारी फॉज इसमें बिल्कुल नहीं है, ये तो मुझाहिदीन है. फिर आप सारी दुन्या को पता चल गई, जब आपके Northern Infantry पकड़े गए वाँ, अब आपके जनरेल मुशराफ खुद कबूल करते हैं, कि फॉज बेजा था Northern Light Infantry था, तो आपके बात हम मानते नहीं हैं, जब हाइजाकिंग हुआ मुझे याद है, आपने कहा कि हमारे लोगों नहीं किया था, फिर पता चला कि मसूद अज़र का भाई है, फिर आपने कहा था जब पार्लिमेंट में अटेक हुआ, मैं आप ही के बात कर रहा हूँ, और मेरा कहना है कि आपको जूट बोलने की आदत है, जब पार्लिमेंट पार्टाक हुआ, तो आपने कहा, इंडियन्स इड़ देंसेल्स, फिर मैं आपको प्रसाइसली बताता हूँ, मार्च 14, 2004, जेनरल जाविद, ये जो जेनरल थे आपके पूर्वा आईसाई के अधियाक्ष, आईसाई चीफ, जाविद अश्रफकाजी, 14th मार्च 2004, उन्होंने खुद कबूल किया आपके नाशनल असेंबली में, कि जो हमारे पार्लिमेंट में अटाक हुआ, उसको लिए जैशे मोहमद जिम्यवार था, और उन्होंने इसलिए कबूल किया था, कि जैशे मोहमद ने आपके सदर को मारने का प्रियास किया था, तो आपके बाद कोई इंडिया में मानेगा नहीं, क्योंकि जूट बोला आपने पार्लिमेंट अटाक के बारे में, जूर बोला आपने हाईजाकिंग के बारे में, जूर बोला आपने हाईजाकिंग के बारे में, जूर बोला आपने हाईजाकिंग के बारे में, जूर बोला कि अगर हम बात करें, आपने जूट बोला कि हम इस पाकिसान में इंडि अपनो है जूट बोला आपकोमत ने जूट बोला और तो आप जूट बोलते ही हैं तो आपके कोई बात पाकिस्तान में नहीं मानेगा अगर ये बात है तो पॉइंटलेस है आर्ग्यू करना ने आपके बात बताना ने पॉइंटलेस है और उसके पट्रोल को जो उदर के भेड़िये और चीले होती है उन्होंने उनकी बाडीस को पैक किया आपके डीजियमों ने हमारे डीजियमों से बात की और उसने मान ली बात उसके तेरा साल बात आपके आपको खोश आई और आपने ये काम शुरू कर दिया आप इसका पहले जवाद बेले पुराद का लिया तो ये हुआ था इसलिए वो आप बिल्ड अप कर रहे थे क्योंकि महीने बाद आपने ये बात आपने बात था कि हमारे सिपाई के आगे गर्दन गाड़ दी अब ये बिल्ड कुरेशिव साथ आपके बारे में के आपके पाकिस्तान की फोश को ब्लेम किया जाए तो अब जूट बोलने की बात है पूस्ट आप से बेपर जूट कोई दिरिया में नहीं बोल सका ना बोल सकता है और ना एंग्दा बोलने के लिए प्यदा होगा